नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 26 मई 2023। देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन पेज से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखो, हमारे पास में जो आर्टिकल्स हैं उसमें एक तो है India and South Pacific relations के बारे में, एक है PetaFLOP Super Computer से रिलेटेड आर्टिकल, और एक हम समझेंगे कि एक रेप केस में इंडिविजुअल इंडल्ज्ड और उसको फिर बाद में मिलती है डेथ सेंटेंस, पर सुप्रीम कोर्ट ने उसको छोड़ रिहा कर दिया। क्या है उसके पीछे पूरी स्टोरी वो समझेंगे। तो ये तीन इश्यूज है, देखते हैं इनको। सबसे फर्स्ट आर्टिकल है that is related to petaflop super computer. देखो, ये फ्लॉप जो वर्ड है ना, इसका मतलब होता है आप कंप्यूटर की स्पीड को, क्वालिटी को, एफिशिएंसी को चेक कर रहे हो, ठीक है। और फ्लॉटिंग जो आप कह सकते हो नंबर्स होते हैं उनमें कैलकुलेशंस देखी जाती है। फ्लॉटिंग का मतलब ये होता है कि आप डेसिमल में जा रहे हो, मतलब फ्रैक्शन के बाद में, डेसिमल नहीं बोल सकते हम, फ्रैक्शन के बाद में। जैसे आप कभी लिखो 4.0241 ऐसे करके, तो ये फ्रैक्शन के बाद की जो है ये नंबर्स, इतना माइन्यूट कैलकुलेशंस की भी आप बात करते हो तब जा कर के आप उस एफिशिएंसी को समझ पाते हो कि कंप्यूटर कितना स्पीडली काम कर रहा है, कितना एक्यूरेटली काम कर रहा है। बेसिकली मुद्दा क्या है पहले वो समझते हैं, फिर और चीज़ों को अच्छे से और समझ लेंगे। देखो जी, बात ऐसी है कि इंडिया ने, इंडिया जो है वो 18 PetaFLOP का एक सुपर कंप्यूटर है उसको अनवील करने वाला है, that means launch करने वाला है, जो कि वेदर फोरकास्टिंग इंस्टीट्यूट में काम आने वाला है। इसका मतलब ये कि आज जिस तरीके से हमें वेदर फोरकास्टिंग का आइडिया मिलता है ना कि हाँ जी कल का ये मौसम रहेगा, रेनफॉल रहेगा, आंधी अंधड़ आएगा, या फिर आप कह सकते हो धूप ज़बरदस्त पड़ेगी, तो वो वेदर फोरकास्टिंग जो काम करता है ना, उसके लिए ये 18 PetaFLOP Super Computer जो है वो लॉन्च किया जा रहा है। ये 18 PetaFLOP का जो ये नया सुपर कंप्यूटर है ना, इससे ये एक्सपेक्टेड है कि वेदर फोरकास्ट और इम्प्रूव हो पाएगी, ब्लॉक लेवल तक की इंफॉर्मेशन आ पाएगी। इसका मतलब ये कि आप अगर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कहीं पे अनाउंसमेंट्स करते हो तो अब आप और भी उससे छोटी जो एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट है ब्लॉक लेवल, उस पर भी आप अनाउंस कर पाओगे कि जी हाँ आपके ब्लॉक में कितना क्या मौसम का बिहेवियर रहने वाला है। इसके अलावा रेजोल्यूशन है उसकी क्वालिटी भी इंप्रूव होने वाली है। देखा जाए तो इस कंप्यूटर के यूज़ होने के बाद में साइक्लोन्स को और एक्यूरेटली बताया जाना पॉसिबल हो पाएगा और बेटर लीड टाइम भी अचीव हो पाएगा। लीड टाइम का मतलब सिंपल है कि कोई भी वेदर इवेंट होने वाला है उसके कितने समय पहले आपने बता दिया कि जी ये इवेंट हो सके हो सकता है, तो वो जो गैप है ना कि एक्चुअल में वो वेदर फिनोमेना का होना और उसके पहले आप अनाउंस कर दो, उसका टाइम गैप जो होता है उसी को लीड टाइम बोलते हैं। तो ऐसे में जितना जल्दी अलर्ट डिक्लेयर किया जाए उतना ही ज़्यादा अच्छा लीड टाइम है और उतना ही इफेक्टिवली काम करने वाला इंस्ट्रूमेंट हो जाएगा। तो इस तरीके से ये क्वालिटीज जो है वो इम्प्रूव हो पाएगी।
आज अगर देखा जाए तो 12 किलोमीटर रेजोल्यूशन का जो आइडिया है वो रिलीज किया जाता है अभी जो एग्जिस्टिंग कंप्यूटर्स हैं उनके द्वारा। 12 किलोमीटर का रेजोल्यूशन मतलब कि आप एक 12 किलोमीटर की रेंज जो आप फिक्स कर लो उसके बारे में आप आइडिया दे सकते हो कि हाँ जी यहाँ पर आने वाले 24 घंटे 48 घंटे में ये मौसम का सिनेरियो रहने वाला है। पर जैसे ही ये नया सुपर कंप्यूटर ऐड हो जाएगा इन वेदर फोरकास्टिंग इंस्टीट्यूशंस में, तो आप मान के चलो कि 6 किलोमीटर तक की रेजोल्यूशन मतलब और भी छोटे एरिया के बारे में आप इसके बाद आप वेदर फोरकास्टिंग कर पाओगे। देखा जाए तो national centre for medium range weather forecasting जो कि नोएडा में लोकेटेड है, वहां पर आप देखोगे कि वहां पर ये अनाउंसमेंट किया गया है हमारे जो अर्थ यूनियन अर्थ मिनिस्टर हैं किरेन रिजिजू जी, उनके द्वारा। ये लगभग 900 करोड़ रुपए की लागत से कंप्यूटर बनवाया गया है। अब समझते हैं कि ये जो फ्लॉप होता है ये क्या है और PetaFLOP है वो क्या है। फ्लॉप्स का मतलब तो होता है floating point operating per second. इसका मतलब एक सेकंड में कितनी कैलकुलेशंस, कितनी इफेक्टिवली आप टास्क को परफॉर्म करवा रहे हो कंप्यूटर से, वो ही फ्लॉप्स होती हैं। ठीक है, कॉमनली कंप्यूटेशनल परफॉर्मेंस देखी जाती है, कैलकुलेशन स्पीड कितनी क्या है, उसकी पावर कितनी है, एफिशिएंसी कितनी है, और साथ में ये देखा जाता है कि इनमें ज़्यादातर तो जो हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटर्स होते हैं ना, सुपर कंप्यूटर्स, जिनका एरिया ही बहुत बड़ा होता है, बहुत बड़ा चैम्बर चाहिए होता है उनको स्टोर करने के लिए, ठीक है, वहाँ पर ये काम होता है। साथ में आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी उसमें यूज़ करते हो। इसके अलावा जो फ्लोटिंग पॉइंट है इसका मतलब ये होता है कि आप मैथमेटिकल कैलकुलेशंस करोगे और उसमें भी फ्रैक्शनल पार्ट्स की फोकस ज़्यादा रहेगी। जो मैंने बताया कि 4.0421 कुछ भी है तो ये 0421 है ना, इस माइन्यूट स्केल के ऊपर भी आप कैलकुलेशंस कर रहे हो तो वो फ्लोटिंग पॉइंट कैलकुलेशन हो जाती है। तो इस तरीके से क्या है कि ये फ्लॉप जो है ये बेसिकली क्या शो करता है कि कंप्यूटर कितना हाई क्वालिटी का है। अब इसी फ्लॉप्स की बात करें, फ्लॉप्स का मतलब आप समझ गए, floating point operation per second, एक सेकंड में कितने फ्लोटिंग पॉइंट ऑपरेशंस हो रहे हैं। तो ऐसे में जितना ज्यादा फ्लोटिंग पॉइंट ऑपरेशंस होंगे एक सेकंड में, उतनी ही ज्यादा स्पीड है, और स्पीड को मेजर करने की क्वालिटी है ये फ्लॉप्स। अब ये देखो फ्लॉप्स जो हैं इनको आप बिलियन, ट्रिलियन या क्वाड्रिलियन इस सेगमेंट में आप कैलकुलेट करवा सकते हो, मतलब मेजरमेंट। बिलियन का मतलब गीगा, ट्रिलियन का मतलब टेरा, और क्वाड्री क्वाड्रिलियन का मतलब होता है पेटा, ठीक है। और आप देखोगे कि गीगा का मतलब ten raise to power nine है, ट्रिलियन का मतलब होता है ten raise to power twelve, और ten raise to power fifteen अगर आप पहुंच जाते हो तो वो ही हो जाता है पेटा, जिसको हम क्वाड्रिलियन बोल सकते हैं। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो यहाँ पर पॉइंट क्या रहा है, पॉइंट ये है जी कि आज के जो कंप्यूटर्स हैं उनकी स्पीड जो है वो फ्लॉप्स में मेजर की जाती है। इसमें ये देखा जाता है कि पर सेकंड कितने पर ऑपरेशंस परफॉर्म किए जा रहे हैं। तो PetaFLOP का मतलब क्या हो गया कि एक सेकंड में 10 की घात पंद्रह, ten raise to power fifteen floating point operations हैं वो कंडक्ट कर दिए जाते हैं। इतनी हाई स्पीड पे ऑपरेट करते हैं ये कंप्यूटर्स PetaFLOP में जिनकी स्पीड होती है। और जिनकी गीगा फ्लॉट्स में स्पीड होती है वो गीगा फ्लॉट्स बोल दिया जाता है। ट्रिलियन में होता है तो आप कह सकते हो कि ट्रिलियन फ्लॉप्स बोल दिया गया, और PetaFLOP हो गया तो पेटाफ्लॉप्स बोल दिया जाता है इसको। PetaFLOP का मतलब क्या हो गया कि जो ट्रिलियन फ्लॉप है उसका हज़ार गुना, वही ten raise to power fifteen को आप लिखोगे तो ten raise to power twelve into one thousand कर दो, इसका मतलब ten raise to power twelve को आप ट्रिलियन लिख दो और टेन रेस टू और वन हज़ार एक हज़ार आपने लिख दिया तो वो कैलकुलेशन आपकी सेट हो गई। करंटली वर्ल्ड का फास्टेस्ट अगर कोई कंप्यूटर है तो वो पेटाफ्लॉप्स पे बेस्ड ही है, और वो है एचपी का। एचपी का फुल फॉर्म क्या है? हैवलेट पैकर्ड। उसका कंप्यूटर है एंटरप्राइज फ्रंटियर, जिसको ओ एल सी एफ भी, O L C F five भी बोला जाता है। और उसकी स्पीड कितनी आ रही है, performance capability sixty sixteen hundred and eighty five point six five petaflop. अब आप देख लो कि कितनी ज़्यादा स्पीड के ऊपर ऑपरेट होने वाला ये कंप्यूटर है। फिर बात आती है कंप्यूटर इंडिया में कि इंडिया में हाईएस्ट स्पीड का कंप्यूटर अभी तक कौन सा है। तो देखो, एक तो है N C M R W F के पास में मिहिर, जिसकी स्पीड है टू पॉइंट एट पेटा PetaFLOP, जबकि दूसरा है जो कंप्यूटर है जिसका नाम है प्रत्युष, वो Indian Institute of Tropical Meteorology I I T M के पास में है, पुणे पुणे बेस्ड इंस्टीट्यूशन है, उसके पास है प्रत्युष जिसकी स्पीड है फोर PetaFLOP। इसका मतलब हाईएस्ट स्पीड वाला कंप्यूटर कौन सा है? प्रत्युष। अब जैसे ही, और ये कंप्यूटर्स लॉन्च हुए थे दो हज़ार अठारह में। अब क्या है कि जैसे ही ये सुपर कंप्यूटर लॉन्च होगा, ठीक है ना, जैसे ही ये सुपर कंप्यूटर लॉन्च होगा तो इन कंप्यूटर्स को भी हटा दिया जाएगा और मिहिर और प्रत्युष की जगह ये एटीन PetaFLOP वाली जो स्पीड के जो सुपर कंप्यूटर्स हैं इनको इंस्टॉल यहाँ पे कर दिया जाएगा। तो ये हाईएस्ट स्पीड के कंप्यूटर्स हो जाएंगे। वैसे देखा जाए ना तो आई I T M Pune में ज़्यादा हाई क्वालिटी का काम होता है, या फिर आप कह सकते हो ब्रॉड बेस्ड फंक्शनिंग परफॉर्म की जाती है आई I T M में, क्योंकि वहाँ पर क्या होता है, एक तो ट्रॉपिकल रीजन से बेस्ड आप कंप्यूटिंग करते हो वेदरिंग से रिलेटेड, और उसके बेसिस पे आप रिजल्ट देते हो। जबकि N C M R F M R W F जो नोएडा बेस्ड है, वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर मीडियम रेंज फोरकास्टिंग होती है। यहाँ पर क्या होता है कि ब्रॉड रेंज आप कवर करते हो, तो बोले यहाँ पर आपको ज़्यादा स्पीड के कंप्यूटर की जरूरत पड़ती है आई I T M Pune में। तो ये चीज़ यहाँ पे PetaFLOP कंप्यूटर से रिलेटेड हो गई। ठीक है जी, आगे चलें।
नेक्स्ट आर्टिकल है India and the South Pacific, Sujit Roy ji के द्वारा लिखा हुआ आर्टिकल है। कल हमने FIPIC से रिलेटेड एक आर्टिकल डिस्कस किया था, आपने एक्सप्लेन पेज देखा हो तो आपको डेफिनेटली वो चीज़ कवर होगी, जिसका फुल फॉर्म है forum for India Pacific Island cooperation. इसके अलावा पैसिफिक आइलैंड कंट्रीज का एक ग्रुप है जिसको पिक बोला जाता है, पिक्स बोला जाता है, पैसिफिक आइलैंड कंट्रीज। तो बेसिकली हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी जाते हैं यहाँ पे साउथ पैसिफिक कंट्रीज में, या पर्टिकुलरली FIPIC की मीटिंग अटेंड करने के लिए पपुआ न्यू गिनी में भी, तो वहाँ पर वहाँ के प्राइम मिनिस्टर आते हैं जिनका नाम है जेम्स मरापे। उन्होंने हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का पैर छुआ, पैर छुए, ठीक है। तो ये शो क्या करता है कि इंडिया की जो कल्चरल वैल्यूज़ हैं उनकी अब एक्सेप्टेंस बढ़ रही है वर्ल्ड ओवर। और वैसे देखा जाए तो ये जो साउथ पैसिफिक आइलैंड कंट्रीज है ना, जिनका ये ग्रुप है FIPIC, ये 14 कंट्रीज है जिनके बारे में हमने कल नाम भी देखे थे, वो नाम यहाँ पर भी रिपीट हो रहे हैं। ये 14 कंट्रीज का नाम यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। कुक आइलैंड, फिजी, किरिबिटी, किरिबाती, इसके अलावा Marshall Islands, Micronesia, Nauru, नायू, निउई, ठीक है, Samoa, the Solomon Island, Palau, Papua New Guinea, ठीक है, टोंगो, टुवालू, वानुआतु, ये कंट्रीज हैं ये मिल करके। तो बेसिकली क्या है, ये 14 कंट्रीज़ का ये ग्रुप है जिसको हम पैसिफिक आइलैंड कंट्रीज़ भी बोला जाता है इनको, और या फिर जो FIPIC है जिसमें हमने देखा forum of South Asian, sorry forum of India Indo India Pacific Island corporation, इसमें इंडिया पार्टिसिपेट करना गया। और इंडिया का ये इनिशिएटिव है FIPIC जो है, क्योंकि इनके साथ में एंगेज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इन कंट्रीज़ के साथ, क्योंकि इन कंट्रीज़ की जो लोकेशन है वो स्ट्रेट जियो स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट है। जहाँ पर आप देखोगे कि साउथ पैसिफिक रीजन में ऑस्ट्रेलिया के नॉर्थ ईस्ट में लोकेटेड ये कंट्रीज़ हैं, जहाँ पर वर्ल्ड का बहुत ट्रेड जो है वो फ्लो करता है। तो इस वजह से इन इन कंट्रीज़ के साथ हमारे रिलेशन मेंटेन रखना हमारे लिए ज़रूरी है। साउथ पैसिफिक की अगर बात करें तो ज़्यादातर तो देखो यूएसए का इन्फ्लुएंस वहाँ पे रहा है, जिसमें ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और यूएस तीनों ने N A N A N Z U S इन्होंने मिलकर के ट्राइलेटरल मिलिट्री अलायंस क्रिएट कर रखा है, जिसके बेसिस पे इन कंट्रीज़ की प्रोटेक्शन भी करते हैं और उनका कहीं ना कहीं एंगेजमेंट भी बहुत ज़्यादा है। पर पिछले कुछ सालों में चाइना ने अपना इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा बढ़ा लिया इन कंट्रीज़ में, और चाइना का ये जो इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है इसको लेकर के ऑस्ट्रेलिया बड़ा असहज महसूस करता है। और दूसरी तरफ इंडिया की बात भी करें तो इंडिया इंडो पैसिफिक रीजन में अपना एक्टिवली रोल प्ले करने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो इस केस में ये जो FIPIC की मीटिंग अटेंड करना पपुआ न्यू गिनिया में और उसके अलावा वहाँ पर विजिट के लिए जाना, ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। 14 पिक्स की अगर बात करें, ये 14 जो पैसिफिक आइलैंड कंट्रीज हैं, इनमें से फिजी और पपुआ न्यू गिनी है ना, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों है?
इसके पीछे ये कारण है कि हमारा वहाँ पर डायस्पोरा बहुत है, हमारे वहाँ पर रहने वाले बहुत सारे लोग हैं जो इंडियन ओरिजिन ट्रेस करते हैं, जिनमें फिजी में तो लगभग आप देख लो साढ़े आठ लाख की पॉपुलेशन है, जो कि टोटल पॉपुलेशन फिजी की टोटल पॉपुलेशन का 37% है। और दूसरी तरफ पीएनजी पपुआ न्यू गिनिया में 3000 के लगभग इंडियंस हैं। तो कुल मिला, और वहाँ की पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा नहीं है। तो इस केस में क्या हो जाता है कि इंडिया के जो डायस्पोरा की जो प्रेजेंस है वो पीपल टू पीपल टाइज में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। ठीक है, फिजी और इंडिया, फिजी पीएनजी और इंडिया की रिलेशनशिप को अगर हम ट्रेस करें तो पास्ट की अगर बात करें तो 1879 के टाइम से जब से शुगर केन प्लांटेशन का काम होने लग गया था, ठीक है, गन्ने की खेती करने के लिए लेबर को ले जाया गया था इंडिया से कहाँ पे, फिजी में। तो इंडियंस तो देखो वहाँ पर इस तरीके से सेटल हो गए थे। इसके अलावा ये एक तरीके का क्या था, लेबर ट्रेड था। फिर महात्मा गांधी के एक फ्रेंड जिनका नाम है सी एफ एंड्रयूज, उनकी लीडरशिप में बहुत सारे एफर्ट्स लगाए गए, तब जाकर के 1915 से 1917 के बीच में एक मूवमेंट चलता है। उसके बाद में 1920 की बात करें तो वहाँ पर ये जो इंडेंचर्ड लेबर का जो सिस्टम था ये अबॉलिश कर दिया जाता है। और वहाँ पर जो इंडेंचर्ड लेबर के तौर पे गए थे 1879 से लेकर के 1920 के बीच में, वो लोग फिर वहाँ पर भी कई जने सेटल हो गए थे और वही इंडियन डायस्पोरा का काम वहाँ पे करा और कुछ लोग अब बाद में भी जाके सेटल हुए हैं। 1948 से लेकर के 1970 तक इंडिया और फिजी के रिलेशनशिप की अगर हम बात करें तो हमारा वहाँ पर कमिश्नर ऑफिस हुआ करता था। फिर 1970 में फिजी को इंडिपेंडेंस मिली, ब्रिटिश छोड़ करके गए, तब जाकर के फिर वहाँ पर हाई कमिश्नर जो है वो अपॉइंट हुए। इसका मतलब फिजी इंडिपेंडेंट हुआ था 1970 में, तब तक वहाँ पर ब्रिटिश रूल ही चल रहा था। इसके अलावा देखा जाए तो फिजी के प्राइम मिनिस्टर का हमारे यहाँ पर आना और हमारे प्राइम मिनिस्टर का फिजी में जाना ये कंटिन्यू था। पर 1987 में फिजी में कू हो जाता है, जिसके बारे में हमने प्रीवियसली डिस्कस भी किया था। फिजी के प्राइम मिनिस्टर आए थे अभी, वो उस टाइम पे मिलिट्री लीडर हुआ करते थे। तो उन्होंने क्या कि वहाँ पर फिजी में इलेक्शन हुए और इंडियन ओरिजिन के जो लोग थे वो सरकार बना रहे थे। तो वहाँ पर फिजी के जो इंडिजिनस लोग थे जो मिलिट्री में ज़्यादातर थे, उनका ये सोचना था, बोला कि हमारी आइडेंटिटी को ख़त्म करना चाह रहे हैं इंडियंस, तो बोला इनकी सरकार हम बनने नहीं देंगे। तो वो मिलिट्री कू हुआ था। उससे रिलेटेड जो आर्टिकल हमने डिस्कस किया है वो वीडियो मैं Telegram Channel पे शेयर कर दूंगा, आप जरूर देख लेना, ठीक है। लिंक है वो Telegram Channel का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है और साथ में आप सर्च भी कर सकते हो टेलीग्राम पे, ठीक है। सर्च में जाकर के Gargi classes C A current affairs C A ये सर्च कर लोगे तो आपको हेल्प मिल जाएगी और वहाँ पर आप चैनल ज्वाइन कर लेना, जिससे कि आपको कोई शॉर्ट टर्म अगर मान लो कि जल्दी से आपको कोई मैसेज मुझे डिलीवर करना हो तो मैं आसानी से कर सकूँ। ओके, तो फिजी में कू हो गया। कू होने के बाद में फिर इंडिया के रिलेशनशिप फिजी के साथ एक बार ठंडे बस्ते में चले गए। फिर 1999 से लेकर के 2005 के बीच में थोड़ी बहुत रिलेशनशिप फिजी के साथ इंप्रूव होती है। दूसरी तरफ पपुआ न्यू गिनी की बात करें तो वहां पर हमने हमारा हाई कमीशन ओपन किया था अप्रैल 1996, जिसमें आप देखो सुआ, फिजी, कुआलालंपुर जो मलेशिया की कैपिटल है, इनके साथ में फिर हमारी एंगेजमेंट्स जो थी वो कंटिन्यू होती गई। ये इस तरीके से चलता गया। अब इंडिया और पीआईसी की बात करें तो देखो इंडिया की अपनी खुद की फॉरेन पॉलिसी है जिसको हम बोलते हैं एक्ट, एक्ट ईस्ट पॉलिसी, और एक्ट ईस्ट पॉलिसी में ये जो, अ, कंट्रीज़ हैं 14 PIC Pacific island countries, ये अपने आप इंक्लूड हो जाते हैं। दूसरा साउथ साउथ कोऑपरेशन में भी इंडिया इंक्लूड करके रखता है इनको। इसके अलावा देखा जाए तो ग्लोबल साउथ का रिप्रेजेंटेटिव इंडिया जो जी ट्वेंटी में बन-, बनने की बात करता है, उनकी इंटरेस्ट की बात करता है, उसमें भी कहीं ना कहीं इंडिया जो है वो इन कंट्रीज़ के साथ एंगेज करता है। इसके अलावा एक्ट ईस्ट पॉलिसी के तहत इन पी आई सीज के साथ मिलकर के forum for India Pacific island corporation FIPIC है वो लॉन्च किया गया। ठीक है, फर्स्ट जो FIPIC मीटिंग हुई थी वो 2014 में हुई थी और उसकी मीटिंग, अ, कहाँ पर ऑर्गेनाइज हुई थी? सुवा में, ठीक है ना, जब फिजी की विजिट हुई थी उस टाइम पे हमारे प्राइम मिनिस्टर की। फिर सेकंड FIPIC मीटिंग हुई थी वो जयपुर में हुई थी 2015 में। और थर्ड जो FIPIC मीटिंग है वो अभी लेटेस्ट हुई है पपुआ न्यू गिनी में, जहाँ पे हमारे प्राइम मिनिस्टर अभी विजिट करके आए हैं और इस FIPIC मीटिंग को अटेंड भी करके आए हैं। तो इस तरीके से जो एंगेजमेंट है वो बढ़ रही है। इसके अलावा ट्रेड की बात करो, ठीक है, ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस की बात करो, ये सारा जो है हमारी तरफ से वहाँ पर सप्लाई होता भी रहता है। बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर नाम देख लो आप क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है। वैसे इनमें से कोई काम इतना नहीं है, पर एक बार नज़र डाल लो चलो, ठीक है ना। Electrification, supply of agriculture equipment, computer and LED bulb for school, sewing machine, dialysis machine, portable saw, portable saw saw mills, boats, ये सारी चीज़ें हम एक्सपोर्ट करते हैं वहाँ पे, ठीक है, या असिस्टेंस के तौर पे प्रोवाइड करते हैं उनको। इसके अलावा जितने भी पी आई सीज हैं, 14 पी आई सीज हैं, ये क्लाइमेट चेंज को लेकर के बहुत ज़्यादा खतरे में है। आपको पता है ये आइलैंड कंट्रीज़ हैं और जैसे जैसे ग्लोबल वार्मिंग राइज हो रही है, टेम्परेचर राइज होने की वजह से ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं, ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं, तो ये आइलैंड कंट्रीज हैं, ये सबसे ज़्यादा खतरे में, ये डूब सकते हैं। तो इसके लिए क्या है जो इनिशिएटिव लिए हैं इंडिया ने, जैसे कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस का, या इसके अलावा coalition for disaster resilient infrastructure, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। इंडिया इनमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, साथ में पी आई सीज के इंटरेस्ट की बात भी यहाँ पर इंडिया करता है। इसके अलावा ये जो coalition for disaster resilience infrastructure है ना, इसमें इंडिया ऑस्ट्रेलिया, यूके और इन small island development states SIDS के साथ मिलकर के काम करता है। और ये सीडीआरआई फ्रेमवर्क जो है, इसमें आप देखोगे इसी के तहत आईआरआईएस करके एक प्रोग्राम लॉन्च किया जाता है जिसका नाम है infrastructure for resilient island states. कब? जब कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज हो रही थी United Nation framework convention on climate change UNF triple C की ग्लासगो में 2021 में, तब ये आईआरआईएस जो है वो लॉन्च किया गया था। अब मेरे कहने पे आप एक काम कर लो, ये जितने भी नाम आ रहे हैं ना इनिशिएटिव्स के, इनके बारे में भैया पढ़ लेना एक बार, ठीक है ना, जिससे आपकी कमांड अच्छी बन जाए।
ठीक है जी, तो इंडिया इनके इंटरेस्ट के लिए काम करता है। इसके अलावा डिजास्टर रिलीफ की बात कर लो या ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस की बात कर लो, इंडिया की तरफ से जाती है इनको। पेंडेमिक के टाइम पे देखो वैक्सीन हमने सप्लाई किए हैं। अब बात क्या आ रही है कि चैलेंज जो है वो यहाँ पर वो है चाइना। चाइना अपने पिछले 30-40 सालों के टाइम में बहुत ज़्यादा यहाँ पर अपनी एंगेजमेंट बढ़ा चुका है, इकोनॉमिक इंसेंटिव्स दे रहा है, सिक्योरिटी रिलेशनशिप बढ़ा रहा है इन आइलैंड कंट्रीज़ के साथ में। तो ऐसे में क्या है कि चाइना वहाँ पर बहुत बड़ा रोल प्ले करने जा रहा है, जो कि वहाँ पर यूएसए का रोल रहा हुआ है या फिर ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड का रोल रहा हुआ है, और इंडिया का भी कहीं ना कहीं रहा है। पर अब इंडिया जो है वो एक एक्टिव रोल प्ले करने के लिए रेडी है। तो इस केस में क्या है कि अगर हम अगर हम ब्लू पैसिफिक टू 2050 स्ट्रेटजी को फॉलो करना चाहते हैं तो ऐसे में ऑस्ट्रेलिया के साथ एंगेज करना होगा, साउथ पैसिफिक कंट्रीज़ के साथ एंगेज करना होगा, क्लाइमेट चेंज और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं इनको ध्यान में रखते हुए यहाँ पर एंगेजमेंट हमें बढ़ानी होगी। साथ में क्या है कि यूएस और चाइना की जो राइवलरी है ना, इसका भी कहीं ना कहीं इस रीजन पर सीधा असर है। ठीक है, बहुत दिनों पहले एक बार एक आर्टिकल भी आया था कि चाइना ने वानुआतु करके ये जो कंट्री है, प्रोबेबली वानुआतु ही था मुझे जहाँ तक याद आ रहा है, यहाँ की सरकार से एग्रीमेंट कर लिया कि हमारी जो मिलिट्री है, हमारी जो पुलिस है वो आकर के आपको सिक्योरिटी देगी, जबकि वहाँ पर सिक्योरिटी देने वाले कहाँ की फोर्सेस पहले से काम कर रही हैं, ऑस्ट्रेलिया की। तो चाइना वहाँ पर अपनी प्रेजेंस बढ़ा रहा है। तभी तो देखा ना आपने ए यू के यू एस करके ऑकस करके एग्रीमेंट हुआ है, जिसमें यूके और यूएस मिलकर के 8 न्यूक्लियर सबमरीन्स हैं वो सप्लाई कर रहा है ऑस्ट्रेलिया को, फिर उसके बाद में मैन्युफैक्चरिंग और होगी। तो इस तरीके से ऑस्ट्रेलिया भी बहुत ज़्यादा कंसर्न है और यही पॉइंट जो है क्वाड में हाईलाइट होता है। ठीक है, इस तरीके से इंटरलिंकिंग देखो आप यहाँ पे। फिर हम बात करें चाइना की, तो चाइना यहाँ पर 2016 में इतने लोन्स और ग्रांट्स दे चुका है कि 2011 से 2017 के बीच में जितना भी लोन इन कंट्रीज़ को मिला उसका 8% तो चाइना का खुद का कॉन्ट्रीब्यूशन है, जबकि इसी सेम पीरियड में यूएसए का कंट्रीब्यूशन जितना लोन इन्होंने लिया उनका कोई 0.3% ही है। तो आप देख लो चाइना कितनी पकड़ बनाने की कोशिश कर रहा है पैसे के दम पे। इसके अलावा ट्रेड की बात करें तो पीआईसी के जो 14 कंट्रीज हैं उनमें से 10 के साथ में चाइना का ट्रेड अगर आप देखो तो उन्नीस सौ बयानवे से 2021 के बीच में लगभग 30 गुना बढ़ा है। ठीक है, तो ये चीज़ें क्या शो करती हैं कि भाई कहीं ना कहीं चाइना जो है वो बहुत ज़्यादा चैलेंज क्रिएट कर रहा है। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड को छोड़ दो, फिर देखो चाइना सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर के तौर पे इमर्ज हो गया है इन कंट्रीज के साथ। फिर आगे बात आती है अपशॉट ऑफ पीएम्स विजिट। तो देखो इंडिया की वहाँ पर एंगेजमेंट बढ़ रही है, टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट और कैपेसिटी बिल्डिंग में इंडिया बहुत कॉपरेट कर रहा है, चाहे फिर वो सोलर एनर्जी सॉल्यूशन हो, डीसैलिनाइजेशन प्लांट हो, क्योंकि पानी की प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करना एक अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज है, हेल्थ फैसिलिटीज़ डेवलप करनी है, इंफॉर्मेशन सिस्टम कैपेबिलिटीज़, इनमें सब में इंडिया जो है वो एंगेज कर रहा है। साथ में FIPIC में जब अभी रिसेंट मीटिंग हुई तो हमारी तरफ से क्या स्टेटमेंट आए कि भैया FIPIC कंट्रीज 14 कंट्रीज हो, ट्रस्टवर्दी पार्टनर्स के साथ काम करो मिल करके। इसका मतलब चाइना पे इनडायरेक्टली हमने अटैक कर दिया कि भैया ऐसे कंट्रीज पर तो कम से कम रिलाई मत करो जो तुम्हें कर्जा देंगे, फिर कर्जे में दबा करके और तुम्हारी ज़मीन को तुम्हारे से हथिया लेंगे। इसके अलावा India essential medicine, wheat, sugar ये भी सप्लाई करता रहता है इन कंट्रीज़ को, ठीक है जी। इसके अलावा देखा जाए तो इंडिया का ट्रेड जो है वो लगभग 300 मिलियन डॉलर के लगभग हो गया। खैर ये मुद्दा हमने कल अच्छे से डिस्कस कर लिया है इंडिया और FIPIC के बारे में, तो वहीं से आप एक बार पढ़ लेना। कल का जो वीडियो है वो उसमें पहला आर्टिकल ही FIPIC था जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, या दूसरा होगा, जरूर देख लेना आप, ठीक है। आगे चलते हैं। अगला आर्टिकल है कि सुप्रीम कोर्ट में केस जाता है कि एक यहाँ पर देखो, एक छः साल की लड़की के साथ में पहले रेप किया जाता है, फिर उसका मर्डर कर दिया जाता है, और उस मर्डर और रेप के केस में प्रकाश निषाद करके एक बंदे को अरेस्ट किया जाता है और उसके खिलाफ में कार्रवाई चलती है और उस बंदे को तेरह साल तक की सजा दे, तेरह मतलब सजाए मौत दे दी गई और वो बंदा तेरह साल से जेल में है। अब सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में जब पहुंची तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जी प्रकाश निषाद को फ्री कर दिया जाए। तो यह अपने आप में एक आ, केस है कि सुप्रीम कोर्ट ने क्यों फ्री किया, ठीक है। तो देखो केस तो जो है वो है जून बारह दो हज़ार दस का, जब छः साल की एक लड़की अपने घर के आसपास में घूम रही थी, ठीक है, और यहाँ पर देखो जगह का नाम बाइंडर करके जगह है, बाइंडियार जगह, वहाँ पर घूम रही थी। अचानक से पता उसकी मतलब वो मिली नहीं, फिर बाद में पता पड़ा कुछ घंटों के बाद में कि उसकी बॉडी, डेड बॉडी है वो कहीं पे पड़ी ड्रेन में, किसी नाले के पास में पड़ी मिली। फिर बाद में इन्वेस्टिगेशन हुई, पोस्टमार्टम हुई, तो पता पड़ा कि उसका रेप भी होया हुआ था। फिर उसके बाद में देखा पुलिस ने कि वहाँ आसपास में कौन रहता था, किसके ऊपर डाउट हुआ, तो प्रकाश निषाद करके जो बंदा था उसको वहाँ पर अरेस्ट कर लिया गया। केस चला गया। केस में फिर बाद में अल्टीमेटली केस में थाने सेशन कोर्ट ने निषाद को गिल्टी पाया और कह दिया कि भाई आपको डेथ सेंटेंस दी जाती है, और बॉम्बे हाई कोर्ट ने भी इस बात को अपहेल्ड कर दिया कि जी चलो ठीक है, ये बात सही है, सजाए मौत जो है वो उसमें कोई गलती नहीं है। फिर निषाद के द्वारा अपील की जाती है, सुप्रीम कोर्ट में मुद्दा पहुंचता है, और सुप्रीम कोर्ट में मुद्दा पहुंचने के बाद में पूरी एक एक तार तार करके पूरी रिपोर्ट खोली जाती है, जिसमें यह पता पड़ता है कि डीएनए के एविडेंसेस हैं वो प्रॉपर मैनर में कलेक्ट नहीं किए गए। मतलब ये जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज थी ना, इन्होंने लफड़ा कर दिया सारा का सारा। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा कि बोला इरेगुलरिटीज़ बहुत सारी देखी गई हैं, इलीगैलिटीज़ बहुत देखी गई हैं, बोला केस को बहुत लापरवाही के साथ हैंडल किया गया है। एक तो ये पॉइंट बोला। दूसरा ये कहा गया कि आप जिस मतलब आप कह सकते हो कि जो प्रोसिक्यूशन चल रहा है, जो भी सुनवाई चल रही है, है ना, तो बोला उसमें आपने जो एविडेंस लिया है वो तो प्रकाश निषाद का खुद का कन्फेशनल स्टेटमेंट है। इसका मतलब उसके खुद के स्टेटमेंट के बेसिस पे आप उसके खिलाफ में आ, मतलब केस चला रहे हो और उसको सजा दे रहे हो। बोला उसके अलावा आपके पास में फिजिकल एविडेंस क्या है?
1953 का एक केस है जिसका नाम है Syed Kazmi Rizvi versus state of Hyderabad. उसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि जी जब तक आपके पास में ऐसी कोई लैंग्वेज जिस लैंग्वेज में जो अक्यूज्ड है उससे आप इंक्वायरी कर सको, जिससे आप इंक्वायरी कर सको और जो कोर्ट के समझ में आ सके ऐसी लैंग्वेज में अगर आप इन्वेस्टिगेट करोगे तब जाकर के आपके इन्वेस्टिगेशन को कहते हैं ना कि सही कंसिडर किया जाएगा। बोले ये काम आपने नहीं किया, आपकी इन्वेस्टिगेशन जो थी वो बोला मराठी लैंग्वेज में ही रही थी, ठीक है, ना तो उसको एक्सप्लेन किया गया ना कुछ और। मतलब आप देखो कि मराठी लैंग्वेज में आपने किया, लोकल लैंग्वेज में, पर जो एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो सकती थी उसमें आपको हिंदी या इंग्लिश में उसका क्लैरिफिकेशन लेना था, बोले वो आपने लिया नहीं। बोले ये कहीं ना कहीं वायलेशन है इक्वल प्रोटेक्शन क्लॉज का, ठीक है जी, जो कॉन्स्टिट्यूशन में गिवन है। तो लैंग्वेज इशू आ गई कि आपने जो बातें की उसमें। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सर्कमस्टेंशियल एविडेंसेस जो हैं उनके बारे में भी आपके पास में प्रॉपर कलेक्शन होना चाहिए। 1984 का सुप्रीम कोर्ट का एक रूलिंग है, Sharad Birdhichand Sharda versus state of Maharashtra. उसमें यह था कि सर्कमस्टांसेस जो कुछ भी है उनमें आपको देखना पड़ेगा कि कैसे सिचुएशन में आपको क्या डेटा कलेक्ट किया करना था। तो कहने का मतलब कुल मिला के पॉइंट आ रहा है यहाँ पे कि जी प्रॉपर डेटा कलेक्शन नहीं किया गया, ठीक है जी। डीएनए एविडेंसेस की बात है, बोला बहुत ज़्यादा डिले किया गया डीएनए सैंपल्स को कलेक्ट करने में, तो अब उसमें तो कंटेमिनेशन भी हो सकती है, गड़बड़ हो सकती है, तो फिर कैसे आप इन्वेस्टिगेट करोगे। तो ये चीज़ें देख करके सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सैंपल सेफ नहीं है, प्रॉपर एविडेंस नहीं है, इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर नहीं हुआ है, तो बंदा जो है प्रकाश निषाद इसको रिहा किया जाए, ये गलत है। वैसे देखा जाए ना यहाँ पर, अब आप देख लो justice delayed is justice denied हो गई कि नहीं। अगर ये बंदा कल्प्रेट ही नहीं था तो तेरह साल की सज़ा, अब इसकी उम्र के जो तेरह साल बीत गए वो कौन देगा इसको। यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि भाई निर्दोष को सज़ा हो जाए। अब सवाल यह है कि इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी एजेंसीज यहाँ पर साबित नहीं कर पा रही है तो आप सज़ा कैसे दे सकते हो, ठीक है। जो हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उसमें investigating agency that means police का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो यहाँ पर ये रोल कहीं ना कहीं मिस हो गया। तो ये आर्टिकल था, इस डिस्कशन में यही था। Thank you, thank you very much.